हेलो बच्चों, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे क्लास 11th कक्षा 11 का विषय Political Science, राजनीति विज्ञान। और राजनीति विज्ञान की जो आपकी पुस्तक है खंड ए, राजनीति विज्ञान के मूल आधार की इकाई दो का अध्याय चार, जिसका नाम है राज्य की अवधारणा, आवश्यकता, तत्व, संप्रभुता एवं परिभाषा व लक्षण। बच्चों, इस अध्याय के कुछ टॉपिक्स हम पार्ट वन में पढ़ चुके हैं और कुछ जो टॉपिक्स हमारे बच गए हैं वो हम पार्ट टू में पढ़ रहे हैं। तो चले चलिए शुरू करते हैं हमारा अध्याय राज्य की अवधारणा, आवश्यकता, तत्व, संप्रभुता एवं परिभाषा व लक्षण। तो बच्चों, सबसे पहले हम देखेंगे कि प्रभुसत्ता या संप्रभुता का अर्थ क्या होता है। संप्रभुता नागरिकों तथा प्रजा के ऊपर वह परम शक्ति है जो कि कानूनों से नियंत्रित नहीं है। यानी कि संप्रभुता क्या होती है? संप्रभुता नागरिकों तथा प्रजा के ऊपर वह सबसे बड़ी, सबसे परम शक्ति है जो कि कानूनों से कंट्रोल नहीं होती है या कानूनों से नियंत्रण नहीं होती है। यह किसने कहा है? जीन बोदा ने कहा है। प्रभुसत्ता या संप्रभुता राज्य स्टेट का अनिवार्य लक्षण है। जे डब्ल्यू गॉर्नर के अनुसार प्रभुसत्ता राज्य की ऐसी विशेषता है जिसके कारण वह अपनी इच्छा के अलावा और किसी चीज से नहीं बंधा रहता और अपने आप के अलावा किसी अन्य शक्ति से सीमित नहीं होता है। प्रभुसत्ता की परंपरागत परिभाषाएं घुमा फिराकर इसी विचार को व्यक्त करती है। यानी कि जे डब्ल्यू गॉर्नर के जे डब्ल्यू गॉर्नर कहते हैं कि प्रभुसत्ता राज्य की ऐसी एक विशेषता है, ऐसी एक क्वालिटी है कि जिसके कारण वह अपनी इच्छा के अलावा, वह अपनी इच्छा के अलावा किसी चीज से नहीं बंधा रहता। यानी कि वह सिर्फ अपनी इच्छा से बंधा रहता है, किसी चीज से बंधा हुआ नहीं रहता है। और इसके और अपने आप के अलावा किसी अन्य शक्ति से वह सीमित नहीं होता है। प्रभुसत्ता की परंपरागत जो परिभाषा है वह घुमा फिराकर इसी विचार को व्यक्त करती है। अब हम देखेंगे कि प्रभुसत्ताधारी चाहे कोई मुकुटधारी नरेश हो या मुख्य कार्यकारी हो या कोई सभा, वह केवल अपनी इच्छा से कानून की घोषणा कर सकता है, आदेश जारी कर सकता है, यानी कि कोई ऑर्डर दे सकता है और राजनीतिक निर्णय ले राजनीतिक निर्णय कर सकता है। ये कानून यानी कि ये रूल्स, ये कानून, लॉ, आदेश और निर्णय उसके अधिकार क्षेत्र में आने वाले सब लोगों या समूहों और संगठनों के लिए बाध्यकारी, बाइंडिंग होते हैं। वास्तव में राज्य की सर्वोच्च कानूनी सत्ता, सुप्रीम लीगल अथॉरिटी के विचार को प्रभुसत्ता की संकल्पना के आधार पर स्थापित किया जा सकता है।
चूँकि प्रभु सत्ता की संकल्पना प्रभु सत्ताधारी की इच्छा को सर्वोच्च शक्ति के रूप में मान्यता देती है, इसलिए प्रभु सत्ता एक असीम और स्थायी परम शक्ति है। असीम यानी कि जिसकी कोई सीमा नहीं है और स्थायी यानी कि फिक्स परम शक्ति है। इसका अर्थ यह है, यह नहीं है कि प्रभु सत्ता का प्रयोग करते समय विवेक से काम नहीं लिया जाता, यानी कि प्रभु सत्ता क्या है, एक असीम और फिक्स स्थायी परम शक्ति है, लेकिन इसका अर्थ यह भी नहीं है कि प्रभु सत्ता का प्रयोग करते समय विवेक से यानी कि दिमाग से काम नहीं लिया जाता या प्रचलित रीति रिवाजों, सामाजिक मूल्यों, न्याय या सामान्य हित के विचार को ध्यान में नहीं रखा जाता। इसका अर्थ केवल यह है कि इन सब बातों का अर्थ लगाते समय प्रभु सत्ताधारी को किसी दूसरी सत्ता या संगठन से सलाह नहीं लेनी पड़ती। दूसरे शब्दों में प्रभु सत्ताधारी जब न्याय या नैतिकता का पालन करता है, यानी कि जिसके पास प्रभु सत्ता हो, यानी कि जो प्रभु सत्ताधारी जब न्याय या नैतिकता का पालन करता है तो वह स्वयं यह निर्णय करता है कि न्याय क्या है। वह उचित, अनुचित या निर्णय अपने विवेक से करता है, यानी कि अपने आप अपने दिमाग से करता है, उचित निर्णय करता है, किसी दूसरे के निर्देश से नहीं करता, यानी किसी दूसरे के आदेश पे, किसी दूसरे के बताने पर वह नहीं करता, वह निर्णय अपने विवेक से करता है। प्रभु सत्ता को मनमानी करने की शक्ति मानना बिल्कुल गलत होगा और प्रभु सत्ता को अपने मनमानी करने की शक्ता, शक्ति अगर कोई मानता है तो यह बिल्कुल ही गलत होगा। अब हम देखेंगे कि प्रभु सत्ता का अर्थ क्या होता है। प्रभु सत्ता को हिंदी में राज सत्ता अथवा संप्रभुता भी कह, कहा जाता है। अंग्रेजी में इसको सावरेंटी कहा जाता है, जो लेटिन भाषा के सुप्रेनस शब्द से निकला है, जिसका अर्थ सर्वोच्च शक्ति होता है, यानी कि सबसे बड़ी या सबसे ऊंची शक्ति, सर्वोच्च शक्ति होता है। राज्य सत्ता राज्य का विशेष लक्षण होता है और राज्य को बनाने वाले चार तत्वों में से एक महत्वपूर्ण तत्व है। यानी राज्य सत्ता क्या है, राज्य का विशेष लक्षण होता है और ये राज्य को बनाने वाले जो तत्व है, चार तत्व है ना, उसमें से सबसे महत्वपूर्ण तत्व भी है प्रभु सत्ता। अब हम देखेंगे कि प्रभु सत्ता के पहलू, तो प्रभु सत्ता के दो पहलू होते हैं। प्रभु सत्ता दो प्रकार की होती है, एक होती है आंतरिक प्रभु सत्ता और दूसरी होती है बाहरी प्रभुसत्ता। तो आंतरिक प्रभुसत्ता क्या होती है? आंतरिक प्रभुसत्ता का अर्थ कि राज्य के अंदर रहने वाले सभी व्यक्ति, यानी राज्य में जो व्यक्ति रह रहे हैं, जो राज्य में जो नागरिक रह रहे हैं या जो व्यक्ति रह रहे हैं तथा संस्थाएं और जो वहां पर जो संस्थाएं विद्वान हैं उसके पूर्ण अधीन होती है। यानी राज्य में रहने वाला प्रत्येक व्यक्ति और राज्य में स्थापित जो संस्थाएं होती है वह राज्य के पूर्ण तरीके से, पूरी तरीके से अधीन होती है।
यदि वे राज्य की आज्ञा का पालन नहीं न करे, यानी राज्य की आदेशों का वह पालन न करे, उसकी आज्ञा न माने, तो राज्य उन्हें दंड देने का पूरा अधिकार रखता है। यानी कि जो राज्य के अंदर जो व्यक्ति रह रहे हैं और जो संस्थाएं स्थापित है, वह पूरी तरीके से राज्य के अधीन होती है और अगर वह राज्य के आदेशों का पालन न करे तो राज्य राज्य के पास उसे सजा देने का या दंड देने का पूरा अधिकार प्राप्त है। इस विषय में प्रोफेसर हेरल्ड लॉस्की ने लिखा है, राज्य अपने प्रदेश के सब मनुष्य तथा समुदायों को आज्ञा प्रदान करता है। यानी राज्य क्या करता है, अपने प्रदेश के, यानी उसके राज्य में, अपने प्रदेश में जो मनुष्य रह रहे हैं और जो समुदाय है उनको आज्ञा प्रदान करता है, उसको आदे, उनको सभी को क्या देता है, राज्य आदेश देता है और उसे उनमें से कोई आदेश नहीं दे सकता। और राज्य को कौन आदेश नहीं दे सकता, यानी कि जो समुदाय उस राज्य में रह रहे हैं और जो मनुष्य है, जो नागरिक है वो रह रहे हैं, वो राज्य को आदेश नहीं दे सकते, राज्य उन लोग सभी लोगों को आदेश दे सकता है। उसकी इच्छा पर किसी प्रकार का कोई कानूनी प्रतिबंध नहीं होता और राज्य की इच्छा पर किसी भी प्रकार का कोई कानूनी लीगल प्रतिबंध या रोक नहीं होता। किसी विषय में अपनी इच्छा प्रकट कर देने से वह से ही वह उसका अधिकारी हो जाता है और किसी भी विषय पर विषय में अपनी इच्छा प्रकट कर देने से वही उसका अधिकारी हो जाता है। अब हम देखेंगे कि बाहरी प्रभुसत्ता क्या होती है। तो बाहरी प्रभुसत्ता का अर्थ है कि राज्य किसी बाहरी देश या संस्था के अधीन नहीं है, यानी जो राज्य है वो किसी बाहरी या दूसरे देश या संस्था के अधीन नहीं है, यानी कि उस जो राज्य है उस पर किसी और देश का या और किसी संस्था का आधिपत्य नहीं है। प्रत्येक राज्य को व्यापारिक संधियां और सैनिक समझौते करने का पूर्ण अधिकार होता है और प्रत्येक जो अलग-अलग जो राज्य होते हैं, अलग-अलग जो राष्ट्र होते हैं, उसको व्यापारिक संधियां, यानी कि व्यापारिक संधियां कौन, कौन सी होती है जिससे वो एक दूसरे देशों के बीच में वह व्यापार करते हैं, और जो सैनिक समझौते होते हैं उनका पूर्ण सैनिक समझौते करने का पूर्ण अधिकार होता है और व्यापारिक संधि करने का भी पूर्ण अधिकार होता है। प्रत्येक देश को यह अधिकार होता है कि वह अपनी विदेश नीति किसी तरह भी चलाए, चाहे वह किसी के साथ गुटबंदी करे या किसी के साथ संधि करे। अतः बाहरी राजसत्ता का अर्थ है कि वह राज्य पूर्ण रूप से बाहरी दबाव से स्वतंत्र हो। इसका तात्पर्य राष्ट्रीय स्वतंत्रता से है। इस बारे में प्रोफेसर लास्की का कथन है, यानी प्रोफेसर लास्की कहते हैं कि जो होता है वो जो जो है मतलब राज्य है वो पूर्ण रूप से बाहरी दबाव से स्वतंत्र हो और इसका तात्पर्य राष्ट्रीय स्वतंत्रता से है। अब हम देखेंगे कि प्रभुसत्ता की परिभाषा है। तो बच्चों, प्रभुसत्ता की परिभाषाएं अलग-अलग विचारकों ने अपने आ, अपने अपने अनुसार अलग-अलग शब्दों में व्यक्त की है। तो चलिए हम देखते हैं प्रभुसत्ता की परिभाषाएं। तो जेलिनेक के अनुसार प्रभु प्रभुसत्ता की परिभाषा, तो जेलिनेक कहते हैं कि राजसत्ता, जिसे प्रभुसत्ता भी कहते हैं, राज्य का वह गुण है जिसके कारण वह अपनी इच्छा के अतिरिक्त किसी दूसरे की इच्छा या बाहरी शक्ति के आदेश से नहीं बंधता है।
दूसरे विचारक के अनुसार देखते हैं, ग्रोशियस के अनुसार प्रभुसत्ता की परिभाषा। तो ग्रोशियस कहते हैं, प्रभुसत्ता किसी में निहित वह सर्वोच्च राजनीतिक शक्ति होती है, यानी कि सबसे ऊंची, सबसे बड़ी शक्ति होती है, जिसके कार्य किसी दूसरे के अधीन न हो तथा जिसकी इच्छा का कोई उल्लंघन ना कर सके, तो वह क्या है? राज्य है ग्रोशियस के अनुसार। अब हम देखेंगे बोर्डिंग के बोर्डिंग के अनुसार प्रभुसत्ता की परिभाषा। तो बोर्डिंग कहते हैं, प्रभुसत्ता नागरिकों तथा प्रजा के ऊपर वह परम शक्ति है जो कि कानूनों से नियंत्रित नहीं है। ड्यूगवर्ट कहते हैं, ड्यूगवर्ट के अनुसार प्रभुसत्ता की परिभाषा। तो ड्यूगवर्ट कहते हैं कि प्रभुसत्ता राज्य की आदेश देने वाली शक्ति है, यानी ऑर्डर करने वाली शक्ति है राज्य प्रभुसत्ता की। मतलब प्रभुसत्ता जो है वो राज्य की आदेश देने वाली शक्ति है और वह राज्य के रूप में संगठित राज्य की इच्छा है। यह राज्य की भूमि में रहने वाले सब व्यक्तियों को बिना शर्त आज्ञा देने का अधिकार है, यानी कि वो बिना किसी शर्त के आज्ञा देने का अधिकार है। अब हम देखेंगे बर्गेस के अनुसार प्रभु प्रभुसत्ता की परिभाषा। तो बर्गेस कहते हैं, प्रत्येक परियोजन में उसके समुदायों पर राज्य की मौलिक, निरंकुश तथा असीमित शक्ति है। यानी बर्गेस क्या कहते हैं कि प्रभुसत्ता प्रत्येक परियोजन व उसके समुदाय पर राज्य की मौलिक, निरंकुश तथा असीमित शक्ति प्राप्त है। अब हम देखेंगे कि पोलक के अनुसार, पोलक ने जो विद्वान, जो विचारक है पोलक, उन्होंने प्रभुसत्ता की परिभाषा किस प्रकार दी है। तो पोलक कहते हैं कि प्रभुसत्ता वह शक्ति है जो न क्षणिक है और न किसी दूसरे द्वारा दी गई है और न ही वह किन्हीं ऐसे नियमों के अधीन है जिन्हें वह बदल सकते हैं। आगे देखते हैं तो बच्चों विलोबी विलोबी नाम के विद्वान कहते हैं कि प्रभुसत्ता राज्य की सर्वोपरि इच्छा होती है। लास्की के अनुसार प्रभुसत्ता की परिभाषा तो लॉस्की कहते हैं कि प्रभुसत्ताधारी वैधानिक रूप से प्रत्येक व्यक्ति और समुदाय से उच्चतर उच्चतर है। वह सभी को अपनी इच्छानुसार कार्य करने के लिए बाध्य कर सकता है। वुड्रो विल्सन के अनुसार प्रभुसत्ता वह शक्ति है जो प्रतिदिन क्रियाशील रहकर कानून बनाती है और उनका पालन करती है। यानी वुड्रो जो विचारक है वो कहते हैं कि कहते हैं कि प्रभुसत्ता वह शक्ति होती है जो प्रतिदिन यानी कि दिन जो प्रतिदिन जो मतलब दिन मतलब रोज जो क्रियाशील का क्रियाशील रहकर कानून बनाती है, जो मतलब रोज क्रियाशील रहती है और जो कानून बनाती है और उनका पालन करती है, तो वो क्या है? प्रभुसत्ता वह शक्ति है। तो बच्चों, ऊपर लिखी हुई सब परिभाषाओं के आधार पर हम कह सकते हैं कि प्रभुसत्ता राज्य की सर्वोच्च शक्ति होती है, सबसे ऊंची शक्ति होती है। यह यह आंतरिक तथा बाहरी दोनों हो सकती है और यह असीमित भी हो सकती है, यानी कि आंतरिक भी हो सकती है, बाहरी भी हो सकती है और यह असीमित होती है, यानी कि इसका कोई सीमा नहीं होती है।
अब हम देखेंगे बच्चों प्रभुसत्ता का ऐतिहासिक विकास। तो प्रभुसत्ता के परंपरागत सिद्धांत का निरूपण अनेक विचारकों की कृतियों में देखने को मिलता है। सोलहवीं शताब्दी में जीन बोंदा 1530 से छियानवे, सत्रहवीं शताब्दी में हाउगो ग्रोशियस पंद्रह सौ तिरासी से 1645 और थॉमस हॉब्स 1588 से सोलह अठारहवीं शताब्दी में जीन जाक रूसो 1712 से 1778 और 19वीं शताब्दी में जॉन आस्टिन 1790 से अठारह ने इस सिद्धांत को बहुत स्पष्ट रूप से प्रतिपादित किया। प्राय ऐसा माना जाता है कि इस सिद्धांत का उद्भव सोलहवीं शताब्दी में हुआ है। उन दिनों मध्ययुगीन मान्यताएं और संस्थाएं लुप्त होती जा रही थी और राष्ट्रीय एवं जन राजतंत्रीय राज्य का उदय हो रहा था। प्रभु सत्ता सत्ता का सिद्धांत इसी राज्य का औचित्य स्थापित करने के उद्देश्य से प्रस्तुत किया गया। एक सशक्त राष्ट्रीय राजतंत्र की स्थापना के लिए दो तरह के विचारों का खंडन आवश्यक है। एक तो यह कि पोप की सत्ता राष्ट्रीय राज्य के अधिपति नरेश के ऊपर होती है। दूसरा यह है कि राज्य के भीतर नरेश की शक्तियां सामंत सरदारों, स्वशासी नागरिकों, नगरों या स्वायत्त श्रेणियों के अधिकारों की वजह से कुछ ना कुछ सीमित होती है। यानी कि क्या है कि जो जो शक्तियां है राज्य के भीतर, जो नरेश की जो शक्तियां होती है वो सामंत सरकारों, स्वशासी या स्वायत्त श्रेणियों के अधिकारों की वजह से कुछ ना कुछ से कुछ ना कुछ सीमित होती है। यही कारण था कि फ्रांस में राष्ट्रीय राजतंत्र का उदय होने पर जीन बोंदा ने अपनी प्रसिद्ध कृति द रिपब्लिक राज्य के अंतर्गत राज्य को परिवारों और उनकी मिलीजुली संपदा का ऐसा संगठन बताया जहां एक सर्वोच्च शक्ति और विवेक का शासन चलता है। उसने प्रभुसत्ता की यह परिभाषा दी, यह नागरिकों और प्रजाजनों के ऊपर एक ऐसी सर्वोच्च शक्ति की घोतक है जो कानून के बंधनों से नहीं बंधी होती। ग्रोशियस के अनुसार प्रभुसत्ता सर्वोच्च राजनीतिक शक्ति है। यह उस शक्ति में निहित होती है जिसके कार्यों पर किसी दूसरे का नियंत्रण नहीं होता और जिसकी इच्छा का उल्लंघन कोई नहीं कर सकता। तो बच्चों, बोंदा, ग्रोशियस, हाब्स, रूसो और ऑस्टिन ने राज्य और प्रभुसत्ता का जो सिद्धांत प्रस्तुत किया उसका सामान्य और महत्वपूर्ण लक्षण यह विचार था कि राज्य समाज की एक सारभूत संस्था है। राज्य एकमात्र ऐसी संस्था है जो समाज के लिए कानून बनाती है। मनुष्य के हित को कहीं एक से एक से होते हैं, कहीं एक दूसरे के विरोधी, परंतु राज्य की छत्रछाया में वे मिलजुल कर और विवेकपूर्ण भी जी सकते हैं। इस स्थिति का स्वाभाविक परिणाम यह है कि कानून की दृष्टि से राज्य की जो सत्ता है, जो अथॉरिटी है, वो अनन्य, सर्वोच्च और असीम है, यानी कि असीमित है, उसकी कोई सीमा नहीं है। यही कारण है कि ऑस्टिन के प्रभुसत्ता सिद्धांत को एकलवादी सिद्धांत कहा जाता है। अब हम देखेंगे बच्चों की प्रभुसत्ता के जो क्या क्या लक्षण है और क्या क्या उसकी विशेषताएं हैं। तो जो प्रभुसत्ता है वो उसमें क्या है, पूर्णता है। ये क्या है, मतलब प्रभुसत्ता पूर्ण और असीम शक्ति है, यानी कि ये पूर्ण और असीम शक्ति है और ये अन्य किसी पर आश्रित नहीं है, किसी पर आश्रित नहीं है। राज्य के भीतर सभी व्यक्तियों और उसके समूह प्रभुसत्ता के धारी के अधीन होते हैं और राज्य के बाहर भी प्रभुसत्ताधारी को अपने राज्य के संदर्भ में सर्वोच्च माना जाता है। अन्य कोई राज्य न तो उसके मामले में हस्तक्षेप कर सकता है और न ही उसे किसी बात के लिए विवश कर सकता है, यानी कि उसे मजबूर नहीं कर सकता है। दूसरा है सार्वभौमिकता, यानी जो प्रभुसत्ता होती है वो सार, उसमें सार्वभौमिकता होती है। प्रभुसत्ता राज्य के भीतर सभी व्यक्तियों, संस्थाओं और अन्य वस्तुओं में सर्वोच्च होती है। वैसे राज्य चाहे तो किसी व्यक्ति या संगठन राज्य के अधिकार क्षेत्र से मुक्ति की मांग कर, नहीं कर सकता। अतः राज्य सीमा क्षेत्र के अंतर्गत प्रभुसत्ता एवं सर्वव्यापक सार्वभौम और सार्वजनिक शक्ति है, यानी प्रभुसत्ता क्या है, सार्वभौमिकता होती है, इसमें ये सभी जगह उपस्थित होती है। तीसरा है अदेयता, यानी कि प्रभुसत्ता को कोई, प्रभुसत्ता क्या होती है, अखंड और असीम होती है, इसे किसी और को हस्तांतरित नहीं कर सकते और अगर इसे किसी को सौंपी नहीं जा सकती, और अगर कोई इसे किसी को सौंपता है तो वह अपने अस्तित्व, उसका जो जो सौंपता है उसका अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा, यानी कि सत्ता ही बदल जाएगी, प्रभुसत्ता ही बदल जाएगी। चौथा है स्थायित्व, यानी कि प्रभुसत्ता क्या है, इसका स्थायित्व होता है। जैसे राज्य स्थायी तो अस्थायी होता है, वैसे ही प्रभुसत्ता भी स्थायी होती है। जब तक राज्य का अस्तित्व रहता है, यानी कि जब तक राज्य अस्तित्व में होता है तब तक प्रभुसत्ता भी रहती है। दोनों को पृथक पृथक नहीं, दोनों को अलग अलग नहीं कहा जा सकता। सम्राट या राष्ट्रपति के मृत्यु या पदत्याग देने पर जिस प्रकार सत्ता का अंत नहीं होता, बल्कि दूसरा उसका सम्राट या राष्ट्रपति बन जाता है, उसी प्रकार यह भी स्थायी होती है। जिस प्रकार राज्य स्थायी होता है उसी प्रकार प्रभुसत्ता भी स्थायी होती है। यानी कि जैसे प्रधानमंत्री है, उसकी अगर आ, अचानक किसी कारणवश मौत हो जाती है, कोई वो पद त्याग देता है, तो प्रभुसत्ता नष्ट नहीं होगी, उसकी जगह कोई और बन जाता है। पांचवा है अविभाज्यता, यानी प्रभुसत्ता में क्या है, अविभाज्यता होती है। प्रभुसत्ता पूर्ण और सर्वव्यापक होती है, इसलिए इसके टुकड़े नहीं किए जा सकते। यदि प्रभुसत्ता के टुकड़े कर दिए जाए तो राज्य के भी टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। अन्य समूह या संस्थाएं अपने सदस्यों के संदर्भ में जिस सत्ता का प्रयोग करती है वह उसे राज्य की प्रभुसत्ता से काट कर नहीं दी जाती, बल्कि वह राज्य की प्रभुसत्ता की देन होती है।
राज्य की प्रभुसत्ता के सामने अन्य सब व्यक्तियों और संस्थाओं की सत्ता गौण होती है, यानी कि राज्य की प्रभुसत्ता ही सबसे महत्वपूर्ण होती है। छठा है अनन्यता। तो प्रभुसत्ता में क्या होती है? अनन्यता होती है। राज्य में दो प्रभु सत्ताधारी नहीं हो सकते, क्योंकि यदि एक राज्य में दो प्रभु सत्ताधारी होंगे तो उसके राज्यों की एकता, उस राज्य की जो एकता है ना, वो नष्ट हो जाएगी। तो बच्चों, ये हमने देखे प्रभुसत्ता के लक्षण और विशेषताएं। अब हम देखेंगे बच्चों की प्रभुसत्ता के विभिन्न रूप, यानी कि प्रभुसत्ता के रूप हैं या उसके जो प्रकार हैं वो कितने हैं और कैसे हैं। तो प्रभुसत्ता निम्न प्रकार की होती है। पहला, नाम मात्र एवं वास्तविक प्रभुसत्ता यथार्थ। पहले बहुत से देशों में राजा या सम्राट निरंकुश होते थे, उनके हाथ में वास्तविक शक्तियां थी और संसद कठपुतली होती थी। उस समय ये वास्तविक प्रभुसत्ता का प्रयोग करते थे, इसलिए उन्हें उस समय वास्तविक प्रभुसत्ताधारी कहा जाता था। तो वास्तविक प्रभुसत्ताधारी किसे कहते हैं? मतलब पहले के समय में क्या होता था, प्राचीन समय में राजा और सम्राट होते थे, यानी राजा होते थे जिस पर जिस पर राज्य पर शासन करने वाले, उनके हाथ में ही सारी जो वास्तविक शक्ति होती थी उनके हाथ में होते थे। और संसद क्या होती थी, राजा के हाथ की कठपुतली होती थी, और राजा ही क्या करते थे, वास्तविक प्रभुसत्ता का या शक्ति का प्रयोग करते थे। तो उसे क्या कहते थे, वास्तविक प्रभुसत्ताधारी कहा जाता था। दूसरा है वैधानिक प्रभुसत्ता। किसी भी देश में वहां की सर्वोच्च कानून बनाने वाली शक्ति को कानूनी सत्ताधारी कहते हैं। उसको उस देश में संविधान संविधान बनाने, संशोधन करने और रद्द करने का पूर्ण अधिकार होता है। यानी कि वैधानिक प्रभुसत्ता क्या होती है, इसमें मतलब क्या होता है, किसी भी देश में कानून को कानून बनाने वाली सर्व जो होती है वो शक्ति होती है, वो कौन सी होती है, कानूनी सत्ताधारी कहते हैं। जो कानून बनाने वाली शक्ति होती है सर्वोच्च है, उसको देश में संविधान बनाने का अधिकार होता है, संशोधन करने का संविधान में और रद्द करने का भी पूर्ण अधिकार होता है। तीसरा है राजनीतिक संम्प्रभुता। राजनीतिक प्रभुसत्ता, तो राजनीतिक प्रभुसत्ता क्या होती है? डायसी ने कहा है कि कानूनी प्रभुसत्ता के अतिरिक्त जिसे वक, जिसे वकील मान्यता देते हैं, एक और प्रभुसत्ता होती है जिसके सामने वैधानिक प्रभुसत्ताधारी को भी झुकना पड़ता है। इस प्रभुसत्ताधारी को राजनीतिक प्रभुसत्ताधारी कहा जाता है। प्रत्येक राज्य में वैधानिक प्रभुसत्ताधारी को राजनीतिक प्रभुसत्ता की बहुत सी बातें माननी पड़ती है। चौथा है लौकिक प्रभुसत्ता। लौकिक प्रभुसत्ता क्या होती है देखते हैं। इसका प्राय अर्थ अर्थ लिया जाता है कि जनता की शक्ति सबसे बड़ी शक्ति होती है। इस सिद्धांत को प्राचीन काल में कई लेखकों ने राजाओं की निरंकुशता का खंडन करने के लिए अपनाया है। पांचवा है विदित और वस्तुतः प्रभुसत्ता। तो हम देखेंगे कि विद्युत और वस्तुतः प्रभुसत्ता क्या होती है। कई बार विद्युत कानून और वस्तुतः प्रभुसत्ता में अंतर किया जाता है। विद्युत प्रभुसत्ताधारी वह होते वह होता है जो वैधानिक दृष्टि से राज्य के सर्वोच्च आदेश जारी कर सकता है। कानून के अनुसार उसे शासन करने का अधिकार होता है और वह अपनी आज्ञा का पालन करवा सकता है। तो वह क्या होता है, विद्युत और वस्तुतः प्रभुसत्ता होती है।
तो बच्चों, आज हमने हमारा अध्याय राज्य की अवधारणा, आवश्यकता, तत्व, संप्रभुता, परिभाषा एवं लक्षण कंप्लीट कर लिया है। बच्चों, अगले वीडियो में मिलते हैं अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए thank you.